सो uh, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज हम बात करने वाले हैं कि IIM Indore के फॉर्म्स आपको किस तरह से स्टेप बाय स्टेप फिल करने हैं, क्योंकि देखिए अक्सर फॉर्म फिल करते वक्त हम लोग कुछ ऐसी गलती कर देते हैं जो बाद में हमें पछताना पड़ सकता है। तो इसलिए मैं वीडियो बनाता हूं कि स्टेप बाय स्टेप आपको किस तरह से फिल करना है, कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी है IIM Indore के फॉर्म फिल करते वक्त। इसी साथ साथ देखिएगा, आप प्रिपरेशन भी करना चाहते हो IIM Indore के लिए, IPMAT Indore की, तो आप प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। whatsapp number description के अंदर है, आपको सिर्फ एक हेलो सेंड करना है, हम लोग आपको डेमो वीडियोस एंड कोर्स की डिटेल सेंड कर देंगे। अगर आपको डेमो वीडियो सही लगती है तो आप भी एनरोल कर सकते हो, प्रिपरेशन आज से ही स्टार्ट कर सकते हैं। एंड कोर्स के अंदर अंदर हम लोग आपको वीडियो एक्सेस देते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं IIM Indore के। इसके अलावा आपको ई बुक्स मिल जाएंगी, इसके अलावा आपको फिर Study planner मिलेगा, doubt solving portal मिलेगा। तो एक परफेक्ट प्रिपरेशन हम लोग आपकी करवाएंगे। और एक ही कोर्स से आप IIM Indore भी टारगेट कर सकते हो, IIM Rohtak भी कर सकते हो, जिपमेट भी कर सकते हो। तो इस तरह से आप सारे के सारे जो इंटीग्रेटेड कोर्सेज है उनको आप टारगेट कर पाएंगे। तो whatsapp number description के अंदर है, आज से ही अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो क्योंकि टाइम अभी काफी आपके पास नहीं बचा हुआ है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं कि किस तरह से आपको step by step form fill करना है।
IIM Indore का फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको उनकी वेबसाइट ओपन करनी होगी। यहाँ पर मैं उनके वेबसाइट यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, जैसे कि I M I D R dot A C dot in. तो यहाँ पर आप जैसे ही इनकी वेबसाइट ओपन करोगे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पर आपको अनाउंसमेंट्स के अंदर मिल जाएगा। देखो सबसे पहली जो अनाउंसमेंट है लिखी हुई है IPMAT 2022 online registration. तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स लिखी हुई हैं, जिसके अंदर लिखा है कि आपका जो एग्जाम है IPMAT Indore वो होने वाला है सेकेंड ऑफ जुलाई को। इसके अलावा अगर आप IPM का नोटिस देखना चाहते हो तो यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश है, जिस भी नोटिस को आप डाउनलोड करना चाहते हैं आप एक बार देख सकते हैं। मान लीजिए जैसे आप इंग्लिश पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर इनका जो नोटिस है वो ओपन हो जाता है। तो नोटिस के अंदर यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें यहाँ पर मेंशन्ड है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपकी जो एज है वो क्या होनी चाहिए, आपकी जो एज है वो फर्स्ट अगस्त 2002 या फिर उसके बाद की ही होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप मान लीजिए एस सी, एस टी या फिर पी डब्ल्यू डी है तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाता है। क्वालिफाइंग एग्जाम्स के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप पास होने चाहिए ट्वेल्थ क्लास के अंदर, <clears throat> जो कि 2020, 21 या फिर 22 के अंदर होने चाहिए। इसके अलावा देखिए मिनिमम परसेंटेज यहाँ पर लिखी हुई है कि अगर आपने अपनी टेंथ क्लास 2019 के अंदर की है तो 60% आपको मिनिमम चाहिए एंड 55% एटलीस्ट आपको चाहिए अगर आप S T, S C, P W D हैं तो। इसके अलावा अगर आपने अपनी टेंथ क्लास पास की है 2020 के अंदर तो आप पास होने चाहिए सिर्फ। अगर आपने ट्वेल्थ क्लास पास की है तो उसके अंदर भी मतलब पास होने चाहिए। तो इस बेसिक एलिजिबिलिटी यहाँ पर लिखी है। इसके अलावा डेट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन टेस्ट की डेट कब से कब तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, ट्वेल्थ अप्रैल से लेकर के ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई तक इनके रजिस्ट्रेशन ओपन रहने वाले हैं। इसके अलावा आपका जो आपका जो टेस्ट है वो होने वाला है सेकंड जुलाई को, यानी कि सेकंड जुलाई 2022 को आपका टेस्ट जो है वो यहाँ पर होने वाला है। इसके बाद हम आ जाते हैं कि अगर मान लीजिए आप लास्ट के क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पेपर्स भी मिल जाते हैं, और आप फॉर्म स्टार्ट करना चाहते हो तो यहाँ से आपका फॉर्म फिलिंग जो है वो स्टार्ट यहाँ से होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है online registration to get user ID and password. तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो आपका फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर लिखे आएंगे लोडिंग होने के बाद, तो इंस्ट्रक्शंस भी आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा।
देखिए यहाँ पर छोटी छोटी इंस्ट्रक्शंस आ गई जिसके अंदर अगर ये रेड मार्क है तो इसका मतलब है कि ये मैंडेटरी है, ये आपको फिल करना ही करना पड़ेगा। इसके अलावा आपकी जो यूज़र आईडी एंड पासवर्ड है वो आपको याद रखना है, आपको अपनी मेल आईडी नाम बिल्कुल सही फिल करना है, कुछ भी गल, गलती उसके अंदर नहीं करनी है, तो आपको क्लोज कर देना है। इसके बाद यहाँ पर भी लिखा है कि आपके नाम, date of birth, mobile number क्यों ली जा रही है, क्या पर्पज़ है, ये भी आपको क्लोज यहाँ पर कर देना है। तो यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो गया है, फॉर्म फिलिंग इसके बाद होगी। तो ये सिंपल सा फर्स्ट रजिस्ट्रेशन पेज है। सबसे पहले आपको नाम फिल करना है, जेंडर फिल करना है, कैटेगरी फिल करनी है, किस कैटेगरी से है, जिसके अंदर आपका S T, S C, P W D, E W, E W S वो सब लिखा हुआ है। इसके अलावा देखिए आप डिसेबिलिटी है या फिर नहीं है, पी डब्ल्यू स्टूडेंट है या फिर नहीं, येस और नो आपको क्लिक करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करनी है, और डेट ऑफ बर्थ के बाद ईमेल एड्रेस है, कंफर्म ईमेल एड्रेस है, नेशनलिटी है, किस कंट्री, इंडिया से या फिर इंडिया से बाहर से आप हैं। इसके अलावा आपकी कंट्री कौन सी है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। इसके अलावा फिर मोबाइल नंबर क्या है, कंफर्म मोबाइल नंबर, और सिंपली आपको एक कैप्चा फिल करके I agree पे क्लिक करना है यहाँ पर। देन इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो मैं एक बार क्लिक सारी चीज़ें फिल करके, सारी डिटेल्स फिल करके यहाँ सबमिट पे क्लिक करता हूँ। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज पर। फिर आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हो तो वहाँ पर आपको एक छोटा सा टैब ओपन हो जाता है जिसके अंदर लिखा होता है कि आपने जो भी डिटेल्स फिल की है एक बार आप अच्छे से चेक कर लीजिए, कहीं कुछ गलती तो नहीं है क्योंकि बाद में मॉडिफाई नहीं होंगी। तो आप एक बार अच्छे से चेक करके सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे देन वहाँ पर आपको कुछ ऐसा पेज दिखेगा जिसके ऊपर कॉर्नर में लिखा होगा फिल एप्लीकेशन फॉर्म या फिर लॉगआउट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो अगर मान लीजिए आप डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हो वहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, वरना अगर आपसे लॉगआउट हो जाता है तो आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा। एंड लॉगिन जो आपकी आईडी एंड पासवर्ड है वो आपको सेंड कर दिया गया होगा आपकी मेल आईडी पर, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन करते हो तो मेल आईडी फिल की होगी, तो वहाँ पर आपको आईडी एंड पासवर्ड मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो जैसा कि यहाँ पर मैं लॉगिन कर रहा हूँ, जो ये, ये आईडी एंड पासवर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आईडी पासवर्ड मुझे मेरे मेल पर मिला है जो कि आई एम ने सेंड कर दिया है, जो मैंने मेल आईडी वहाँ पर फिल की थी। देन मुझे लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा अगेन वही पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे लिखा होगा फिल द एप्लीकेशन फॉर्म। तो मैं यहाँ पे जैसे ही क्लिक करूँगा फिल द एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ पर आप देख सकते हो लोडिंग हो रहा है। देन इसके बाद मेरा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। एंड एप्लीकेशन फॉर्म का जो फर्स्ट स्टेप होगा वो होगा पर्सनल डिटेल्स का। यहाँ पर अगेन थोड़ी सी इंस्ट्रक्शंस है जो पहले लिखी हुई थी। अब देख सकते हो यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स का जो आ, मेरा टैब है वो ओपन हो चुका है, जिसके अंदर सबसे पहले नाम नाम है, फादर्स नेम है, मदर्स नेम, जो बिल्कुल बेसिक चीज़ें वो पूछी गई हैं। फिर पर्सनल डिटेल्स है जिसके अंदर डेट ऑफ बर्थ वगैरह पूछा गया है, जेंडर है, कैटेगरी है, नेशनलिटी है, वो सब जो मैंने ऑलरेडी फिल किया था वो यहाँ पर ऑलरेडी फिल्ड आ चुका है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे एड्रेस वगैरह लिखा हुआ है कि आपका एड्रेस क्या है। एड्रेस के अलावा अगर मैं बात करूँ फिर यहाँ पर ईमेल एड्रेस है, मोबाइल नंबर है, ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर है, ऑल्टरनेट ईमेल एड्रेस है। देन इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो देखो आप यहाँ पे फिर आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो भी अपलोड करने के लिए पूछ रहा है। अब मैंने जो फॉर्म है वो जनरल से अप्लाई किया है, तो जनरल से फॉर्म अप्लाई करने की वजह से यहाँ पर मुझसे कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट मुझसे नहीं मांगा जाएगा। लेकिन अगर आप ई डब्ल्यू एस से करो तो वो आपसे मांगा जाएगा, O B C, S T, S C, P W D जो भी आप फॉर्म फिल करोगे वो सारे के सारे जो सर्टिफिकेट्स है वो आपसे मांगे जाएंगे, जो भी आप फॉर्म के अंदर टिक करोगे। मैंने जनरल से किया था तो इसके अंदर बेसिक जो चीज़ें हैं वो मुझसे मांगी गई है। इसके अलावा यहाँ पर एक इंस्ट्रक्शन लिखी है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि आप जो भी नाम फिल कर रहे हो, फॉर्म फिल करते हो, तो वही एक्जैक्टली सेम होना चाहिए आपके सर्टिफिकेट्स के अंदर भी, उसके अंदर गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, वरना आपके एडमिशन के अंदर बहुत बड़ी दिक्कत आ सकती है। अब देखिए यहाँ पर लिखा है सबसे पहले आपको अपना passport size photo photograph and जो सिग्नेचर है वो अपलोड करना है, तो क्लिक here to upload पे क्लिक करके आप अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपकी जो कोई भी एक आईडी प्रूफ है, गवर्नमेंट आईडी प्रूफ स्कैन करके वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। अगर आपको एग्जांपल भी देखना है कि किस तरह के आपको अपलोड करने हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करके एग्जांपल भी देख सकते हैं। देखो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि फाइल साइज़ मैक्सिमम सिक्सटी के बी होना चाहिए, जेपैग होना चाहिए, जितनी भी डिटेल्स है वो सारी यहाँ पर मेंशनड है। और इस तरह की फ़ोटोज़ आपकी होनी चाहिए जो बिल्कुल क्लियर हो, इस तरह की फ़ोटो आपकी नहीं होनी चाहिए जिसके अंदर बहुत ज़्यादा एक्सपोजर बढ़ा हुआ हो। तो आप समझ सकते हैं। इसके अलावा जो अननेचुरल कलर्स हैं वो भी नहीं होने चाहिए, बिल्कुल सिंपल आपके होने चाहिए। तो आई होप आप समझ गए कि किस तरह से आपको अपलोड करना है। तो आप एग्जांपल्स और भी देख सकते हो, बहुत सारे एग्जांपल्स इन लोगों ने इनकी वेबसाइट पर ही डाले हुए हैं, तो वो जो एग्जांपल्स है वो आप देख पाएंगे यहाँ पे। इसके अलावा अगर आपको अपलोड करना है तो क्लिक here to upload पे क्लिक करके यहाँ पर आपको जो भी आपका फोटोग्राफ है वो यहाँ पे आपको ड्रैग करके अपलोड कर देना है। सिग्नेचर यहाँ पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे ड्रैग करके आपको अपलोड कर देना है और यहाँ पे आप क्लोज कर सकते हैं। लिखा हुआ देखो एटी के बी आपका मैक्सिमम साइज़ होना चाहिए एंड जेपेग के अंदर आपका होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता कि ये साइज़ कैसे कम होता है, गूगल पे कोई भी आप वेबसाइट ओपन कर लीजिए, जैसे कि आ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इमेज इमेज रिसाइजर, राइट। तो जैसे मैं इमेज रिसाइजर लिखता हूँ तो यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी इमेज रिसाइजर करके। तो आप कोई भी वेबसाइट वेबसाइट ओपन कर लीजिए, अपनी फोटो को अपलोड कीजिए और जो भी आपको साइज चाहिए उसमें आप क्लिक कर दीजिएगा, तो सारी की सारी जो आपकी फाइल साइज़ है वो यहाँ पर आपकी बन जाएगी। आप आराम से अपलोड कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। और ये सब चीज़ें फिल करने के बाद, सब कुछ अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे नेक्स्ट स्टेप पर हम लोग पहुंच जाएंगे। तो मैं सारी चीज़ें बार यहाँ पर फिल कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है। फिर जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिए पर्सनल डिटेल्स का जो टैब है वो यहाँ पे फिल हो चुका है। अब बारी आ जाती है एकेडमिक डिटेल्स की, यानी कि आपके कौन से स्कूल से पढ़ाई की है, कितने परसेंटेज आपके आए हैं, एकेडमिक बैकग्राउंड आपका क्या है, वो सब आपसे यहाँ से पूछा जाएगा। अब यहाँ पर आपको ज़रा ध्यान से समझने की कोशिश करनी है और कोशिश क्या करनी है वो देखिए। सबसे पहले लिखा हुआ है ईयर ऑफ कंप्लीशन, आपने कब अपनी टेंथ क्लास, यहाँ पे टेंथ के बारे में टेंथ आपने कब कंप्लीट की थी, तो मान लीजिए जैसे मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ, जैसे टेंथ कंप्लीट की थी ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर। इसके अलावा फिर यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपकी कितनी परसेंटेज आई थी, तो यहाँ पर आपके जो भी परसेंटेज थी आप लिख सकते हो कि मुझे टेंथ क्लास में कितनी परसेंटेज थी, तो वो आपने यहाँ पे फिल कर दिया, राइट। जो भी अपने अप टू टू डेसिमल तक अपने आप फिल कर सकते हो, तो यहाँ पे आपने फिल कर दिया। इसके बाद लिखा हुआ है कि बोर्ड आपका कौन सा था तो आप लिख सकते हो। अगर आपका सी बी एस ई था देखो सबसे ऊपर लिखा हुआ है central board of secondary education, वो आप कर सकते हो। बाकी अगर आपका कोई दूसरा बोर्ड है तो वो भी यहाँ पे सारे मैंशनड है, सारे आपके जो भी स्टेट बोर्ड होते हैं वो भी यहाँ पे मेंशन है। तो मैंने यहाँ पे central board of secondary education C B S E कर दिया। स्कूल का नाम क्या था, स्कूल का नाम आप कर सकते हो, जो भी आपका स्कूल का नाम था। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको अपलोड करनी है आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट, तो अगेन इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि मार्कशीट जो है वो आपकी 300 के बी के अंदर अंदर की होनी चाहिए एंड वो पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर होनी चाहिए। अब पीडीएफ फॉर्मेट कैसे बनाते हैं, अगेन आपको गूगल पे सर्च कर देना है जेपेग टू पीडीएफ, तो आप जो फोटो है आपकी मार्कशीट की उसे आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो और बहुत सिंपली आप तीन सौ के बी से कम में यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं।
इसके अलावा देखिए यहाँ पर अब आपको ध्यान से समझना है कि अगर आपकी ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट हो चुकी है तो आपको येस करना है, अगर आपकी ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट नहीं हुई है तो आपको नो करना है। तो अगर मैं नो कर देता हूँ तो यहाँ पे मुझसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ यहाँ पे टिक हो गया नो के ऊपर। अगर मैं येस करता हूँ तो यहाँ पे फिर मुझसे काफ़ी सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो कोर्स टाइप के अंदर देखिए आपने डिप्लोमा किया था ट्वेल्थ क्लास की, तो मैंने यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास कर दी है। एंड अगेन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपने कौन से बोर्ड से की है, वो सब पूछा जाएगा, लेकिन मेरे मार्क्स वगैरह कुछ नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि मैं अभी यहाँ पे नो पे क्लिक कर दिया। मैं येस पे करता हूँ तो मेरे मार्क्स भी यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो अगेन आप यहाँ पे C B S E click कर सकते हैं, इंस्टीट्यूट का नाम क्या था वो अगेन आप फिल कर सकते हैं, फिर आपने कहाँ से की है वो सब आप कर सकते हो, आर्ट्स से, साइंस से, कॉमर्स से, जिस भी स्ट्रीम से आप थे वो आप कर सकते हो। तो मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, तो इस तरह से आप फिल कर सकते हैं। अब देखिए जो IPMAT है, मान लीजिए कि एक मैनेजमेंट का कोर्स है, मान लीजिए मतलब ये है ही मैनेजमेंट का कोर्स, लेकिन यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि सिर्फ एक सिर्फ कॉमर्स का स्टूडेंट ही अप्लाई कर सकता है, साइंस का स्टूडेंट ही कर सकता है। यहाँ पे चाहे आप आर्ट्स के स्टूडेंट हो, चाहे आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो, आप किसी भी फील्ड के स्टूडेंट हो, आप सारे के सारे जो स्टूडेंट है वो फिल कर सकते हैं। कोई भी ऐसी मतलब बेसिक एलिजिबिलिटी नहीं है कि पर्टिकुलर स्ट्रीम का कोई स्टूडेंट होना चाहिए। देन आप जैसे ही सारी चीज़ें फिल कर दोगे, यहाँ पे आपको अगेन सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आपका जो ये पेज है एकेडमिक बैकग्राउंड, वो भी आपका जो पूरा पूरी तरह से फिल हो जाएगा। अब देखिए जैसे ही मैंने सेवन नेक्स्ट पे क्लिक किया, यहाँ पर हमारी थर्ड जो टैब है वो ओपन हो चुका है। सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स का था, देन एकेडमिक डिटेल्स, और लास्ट जो टैब है मतलब लास्ट, लास्ट नहीं नेक्स्ट जो टैब है वो आ जाता है हमारा सेंटर प्रेफरेंसेस का। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज हैं कि हमारा जो एग्जाम है वो होम बेस्ड होने वाला है, घर पे बैठकर ऑनलाइन होने वाला है, फिर हमें सेंटर पर जाना पड़ेगा। तो देखिए टेस्ट आपका कंप्यूटर बेस्ड ही होता है, लेकिन आपको सेंटर पर जाकर वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होता है। लेकिन अगेन कोविड के ऊपर भी डिपेंड करता है, अगर कोविड के केसेस इंक्रीज होते हैं तो आपका होम बेस्ड भी हो सकता है, लेकिन अभी तक आपका सेंटर अगर यहाँ पे पूछा गया तो आपका सेंटर बेस्ड ही होने वाला है। अब मान लीजिए अगर आप कहीं कहीं से भी, जैसे हरियाणा से अगर आप हैं, तो आपके पास का जो सेंटर है आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं हरियाणा से हूँ तो हरियाणा के पास दिल्ली हो गया, तो मैंने दिल्ली यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया फर्स्ट प्रेफरेंस। इसके अलावा जो भी मुझे लगता है कि जो हरियाणा के पास है वो मैं सेलेक्ट कर लूँगा। तो देखिए यहाँ पर जो है काफ़ी कम सेंटर्स है और काफ़ी दूर दूर भी हैं। तो मेरे पास कुछ जैसे गुरुग्राम है, ये हरियाणा में है। गुरुग्राम के अलावा मान लीजिए जैसे मैंने फरीदाबाद कर दिया, ये हरियाणा के अंदर है। फरीदाबाद के अलावा फिर मेरे पास जो दूसरे ऑप्शन है वो काफ़ी दूर हैं, लेकिन अगेन मैं यहाँ पे मान लीजिए जयपुर कर देता हूँ। जयपुर के अलावा फिर इसके बाद जो ऑप्शन है <clears throat> जो मुझे लग रहा है कि हरियाणा के पास हो सकता है, तो जैसे मान लीजिए मैंने नोएडा कर दिया। तो ये आप देख सकते हैं कि <clears throat> जो प्रेफरेंसेस है वो मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब जो दिल्ली के अंदर जो सेंटर्स होंगे सबसे पहली प्रायोरिटी मेरी वही रहेगी, तो मुझे वो मिलने के चांसेस होंगे। अगर वहाँ पे सीट्स फिल हो जाती हैं तो फिर मेरा जो गुड़गांव है वहाँ पर मुझे मिलने के चांसेस होंगे, गुड़गांव की फिल हो जाती है फरीदाबाद। तो पाँच जो है, पाँच आपको सेंटर्स फिल करने हैं और पाँच जो है मैंडेटरी है फिल करना, क्योंकि यहाँ पे सब देख सकते हैं रेड स्टार लगे हुए हैं, तो आपको फिल करना मैंडेटरी ही होगा। तो जहाँ पर भी आप रहते हो उसके आसपास के जो सेंटर्स हैं वो आपको सेलेक्ट करने ज़रूरी नहीं कि आप दिल्ली ही सेलेक्ट करो भाई। अगर आप मान लीजिए गुवाहाटी है तो आपको गुवाहाटी ही सेलेक्ट करना होगा। <clears throat> देन इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अगेन सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
देन इसके बाद जो हमारा लास्ट टैब है पेमेंट डिटेल्स, वो यहाँ पर ओपन हो जाता है, जो हमारा बिल्कुल लास्ट टैब है। क्योंकि देखिए कोई भी जब आप फॉर्म फिल करते हो तो पेमेंट की जो डिटेल्स होती है वो लास्ट में आपसे पूछी जाती हैं। जैसे आप पेमेंट करते हो तो आपका जो फॉर्म है वो पूरी तरह से सबमिट हो जाता है। अगर आप यहीं पर क्लोज कर देते हो तो फॉर्म आपका सबमिट इसका मतलब नहीं हुआ है जब तक आप फीस पेमेंट नहीं करते हो। तो आप देख सकते हैं जो जनरल की फ़ीस है यहाँ पर चार हज़ार एक सौ तीस रुपये फ़ीस लिखी हुई है, तो ये मुझे पे करना होगा। देन उसके बाद मेरा फॉर्म जो है फिल हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली मैं ये फिल मैं मतलब ये पे नहीं करना वाला हूँ क्योंकि मैं <laughs> फॉर्म फिल नहीं कर रहा, मैं आपको सिर्फ सिखा रहा हूँ, लेकिन आपको फिल करना ज़रूरी है, इस मतलब आपको पे करना ज़रूरी है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक करना है एंड प्रीव्यू पे आपको क्लिक कर देना है। आपका जो पूरा फॉर्म है वहाँ पे प्रीव्यू आ जाएगा कि आपने क्या क्या चीज़ें फिल की हैं। देन इसके बाद देखिए बिल्कुल लास्ट में अगर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर ओके का ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो ओके आपको कर देना है। ओके पे जैसे आप क्लिक करोगे देन यहाँ पर फिर आपको जो आपका कैप्चा है वो फिल कर देना है, ध्यान से देख करके। देन आई एग्री पे क्लिक करके आपको सबमिट पे क्लिक करना है। अब जैसे ही सबमिट पे क्लिक कर रहे हो यहाँ पे देखो bill desk dot com open हो चुका है, जहाँ पर आपको फ़ीस पेमेंट करनी होगी। तो जिस भी डेबिट कार्ड से आप करना चाहते हो, क्रेडिट कार्ड से आप करना चाहते हो, मास्टर कार्ड है, वीज़ा है, जिससे भी आप करना चाहते हो आप आराम से फिल कर सकते हो। आपकी जो फीस है वो होगी four thousand one hundred thirty rupees अगर आप जनरल से फिल कर रहे हैं तो। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑप्शन है, नेट बैंकिंग है, यूपीआई है। तो कहने का मतलब ये है कि भाई तुम फीस पेमेंट कर दो जिस भी तरीके से आप करना चाहते हो। तो आपको फीस पेमेंट करनी है, जैसे आप फीस पेमेंट करोगे आपका जो फॉर्म है वो पूरी तरह से फिल हो जाएगा। अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो IPMAT Indore की तो यार परफेक्ट आपको कोर्स मिलने वाला है। whatsapp नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है जो दिया गया है, वहाँ पे आप एक बार हेलो सेंड कर दीजिए और अपनी प्रिपरेशन आज से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि प्रिपरेशन के लिए आपके पास काफ़ी कम टाइम बचा है और आपको एक डायरेक्शन की ज़रूरत है और वो जो डायरेक्शन है वो हम लोग आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। सो whatsapp नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।